क्या कहत rains २ ते difference between the largest and the smallest number is क्या कह रहा है क्वेशन में कि 9 consecutive even number का जो average है वह है 25 और हमें पूछ रहा है question में कि difference बताओ largest और smallest जो number है उसके बीच का difference बताओ तो हम यहाँ पर question को अगर solve करना चाहे है तो हम क्या करेंगे हम let कर लेंगे कि 6 consecutive event numbers क्या है x से start किया तो पहला x हो जाएगा तो दूसरा क्या हो जाएगा x plus 2 हो जाएगा तीसरा क्या हो जाएगा x plus 3 हो जाएगा 4 हो जाएगा चौथा x plus 6 x plus 8 and x plus 10 यह जो हो गए 6 consecutive even numbers हो गए अब हमें क्या बताना है कि largest और smallest के बीच में difference क्या होगा तो x तो same है दोनों में ठीक है जो बदल रहा है वो क्या बदल रहा है वो हमें जो addition हो रहा है वही बदल रहा है सबसे छोटे से सबसे बड़ा कितना जादा है हम देख के बता सकते हैं वो 10 जादा इतनी जो इस question का answer हो है क्या है option b 10 जो है उनके बीच का difference है अगर आप यहाँ पर निकलना चाहिए तो कैसे कर सकते है एक्स प्लस 10 माइनस x अगर करेंगे तो जो value आएगी वो 10 है जो है option 2 अगर को